हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और आप अभी तैयारी कर रहे होंगे नए जो I P Os आ रहे हैं, जो कि इस मंथ में, इस वीक में बहुत सारे I P Os line up हैं। लेकिन जिस I P O की मैं बात कर रहा हूँ वो अभी सबसे ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है and we are expecting as a customer कि सबसे ज़्यादा Listing Gain मुझे या हमें वहीं पे मिलेगा। सो गाइस, मैं बात कर रहा हूँ Tata Technologies IPO की। ये आईपीओ अभी इतना ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है कि इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम जो इसका इशू प्राइस होने वाला है उसके आसपास चल रहा है। यानी अभी से ये एक्सपेक्टेशन लगाई जा रही है कि लिस्टिंग के दिन बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट ये देने वाला है अपने रिटेल इन्वेस्टर्स को। सो गाइज़, सत्तर परसेंट के प्रीमियम गेन का भी एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है। तो मैं अभी बता देता हूँ इस पूरी वीडियो में कि कब ओपन हो रहा है आईपीओ, आप सबको पता ही होगा वैसे तो, कब ओपन हो रहा है, कब क्लोज हो रहा है, क्या है प्राइस बैंड और अभी करंट GMP क्या चल रहा है जिसके बेसिस पे अनुमान लगाया जा रहा है कि सत्तर परसेंट तक का Listing Gain मिलेगा। सो, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो इस Investors Hub चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल पे आपको सभी नए आईपीओ के बारे में और जो भी अच्छे स्टॉक्स होंगे या फिर जो भी सस्ते स्टॉक्स होंगे जो कि अच्छे फंडामेंटल के होंगे जिससे कि आपका पैसा अच्छा खासा ग्रो कर सकता है, उसकी सारी जानकारी इस चैनल पे आपको दी जाएंगी। तो बढ़ते हैं इस वीडियो में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने ये हिंदुस्तान टाइम्स का जो मिंट है उसकी न्यूज़ का मैंने ओपन कर रखा है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Tata Technologies का GMP प्राइस और अदर डिटेल्स अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। वैसे तो अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए टोटली डिपेंड करता है रिटेल इन्वेस्टर्स पे, because अपने पैसे के ज़िम्मेवार आप खुद हैं, कोई भी इसकी गारंटी नहीं लेता, ठीक है। तो आप अगेन अपने माइंडसेट से इन्वेस्ट करिए। एंड अगेन ये वीडियो भी एक एजुकेशनल पर्पज़ से बनाई जा रही है, तो मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दूंगा कि आप इसे लें, इसमें अप्लाई करें या ना करें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो आईपीओ है ये बाईस नवंबर को स्टार्ट हो रहा है, यानी कि कल से ये स्टार्ट हो रहा है सब्सक्रिप्शन के लिए और चौबीस नवंबर तक ये ओपन रहेगा। Tata Technologies का जो प्राइस बैंड है जो कि फ़िक्स किया गया है वो चार सौ पचहत्तर से पाँच सौ के शेयर लेवल पे फिक्स किया गया है। ये आपको ऐप पे कई बार अलग-अलग भी देखने को मिल रहा है, यानी कई जगह चार सौ पिचासी से पाँच सौ पाँच भी देखने को मिल रहा है। तो अभी फ़िलहाल जो इस न्यूज़ के अकॉर्डिंग नोटिफिकेशन है वो यही है, चार सौ पचहत्तर से पाँच सौ के बीच में इसका प्राइस बैंड अभी तय किया गया है। इसके साथ साथ जो Tata Technology है वो कोशिश कर रही है three thousand forty two crore rupees जुटाने के लिए इस आईपीओ के थ्रू, जो कि कम्प्लीटली ऑफर फॉर सेल होने वाला है।
Offer for sale basically आप लोगों को पता ही होगा कि जो इनकी सब्सिडरीज जो होल्डिंग्स हैं, जो कि शेयर्स Tata Technologies के रखे होंगे, वो अपना शेयर सेल करने वाले हैं यहाँ पे। अब जो GMP है, GMP बेसिकली क्या होता है गाइस, ग्रे मार्केट प्रीमियम, यानी कि जो भी इशू प्राइस होगा उसमें ये ऐड करने के बाद जो होता है वो लिस्टिंग प्राइस होता है लिस्टिंग के दिन। तो GMP जैसे कि अभी के अकॉर्डिंग जो चल रहा है वो तीन सौ इक्यावन रुपये चल रहा है, यानी कि जो प्राइस बैंड है हमारा चार सौ पचहत्तर से पाँच सौ के बीच में, तो पाँच सौ मान लो मैक्सिमम ले लेते हैं, तो पाँच सौ प्लस थ्री फिफ्टी वन यानी कि आठ सौ इक्यावन रुपये का Listing Gain का मतलब लिस्टिंग डे के और लिस्ट होने का अनुमान है इतने के प्राइस पे। तो तीन सौ इक्यावन रुपये का चल रहा है, कल भी तीन सौ इक्यावन का GMP था, इसका मतलब अच्छा खासा इसमें Listing Gain मिलने का अनुमान है। और इसमें जो मैं बताना चाहूँ कि सत्तर परसेंट तक का देखा जा रहा है कि जो इशू प्राइस है उससे सत्तर परसेंट का गेन यहाँ पे मिल सकता है अगर लिस्टिंग के दिन कोई सेल करना चाहे तो। तो गाइज़ ये था इन्फॉर्मेशन। और इसका साथ साथ बताना चाहूँगा अगेन कि GMP से कभी भी हम गारंटी, अगेन GMP गारंटी नहीं देता कि आप उस दिन लिस्टिंग इतने ही प्राइस पे होगी। ये जस्ट एक मार्केट का इमोशंस होता है जिस और प्लस डिमांड भी होता है जिसके बेसिस पे तय किया जाता है। और टोटली ये डिपेंड करता है आप पे कि आप इसे लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या अगेन कंपनी के बिजनेस पे डिपेंड करता है कि ये शेयर कितना आपको प्रॉफिट देगा नहीं देगा। बट अभी के हिसाब से अगर मैं देखूं तो इसमें जो है आपका Listing Gain सत्तर परसेंट का अनुमान है। यहाँ पे आपको इन्वेस्ट करने के लिए अराउंड पंद्रह हज़ार के करीब लगते हैं पैसे, जो कि रफ फिगर में देखो तो चौदह हज़ार तीन सौ या चौदह हज़ार चार सौ ऐसे ही करीब होते हैं। और इसमें आपको शेयर्स मिल जाएंगे। और जो भी इसकी एलोकेशन होंगी, जो लिस्टिंग डेट होगी वो सत्ताईस तारीख को इसको एलोकेशन का डेट है और जो लिस्टिंग का डेट है गाइज वो है उनतीस नवंबर का। सो आई होप कि आप सबको ये IPO मिले और उनतीस नवंबर को जब ये लिस्ट हो तो आप अच्छे खासे Listing Gain पे इसमें से एग्जिट करें, या फिर अगर आप टिके रहना चाह, चाहते हैं कंपनी का, अगर आपने देख रखा है बिजनेस स्ट्रक्चर तो टिके रहें और अच्छा खासा आपका पैसा ग्रो करें। Thank you so much friends.